हालो एव्रिवन आज के जो मेरा सेशन है वो निमसेट 24 इस्टुरेंट के लिए है जो लोग निमसेट 24 को क्रैक करना चाहते हैं और जो बच्चों ने इस बार एड़िशन लिया अभी पर कई बच्चों को कॉलेज पसंद नहीं है लीव कर दिया ऐसे में कई बार कोश्चन हो अंदा दिन बढ़ जाएंगे क्या इस एट मंत में निमसेट को अच्छी रैंक के साथ अचीव करना पॉसिबल है कि नहीं यह बड़ा इंपॉर्टेंट कोशन है हर एक का कोशन है वो बच्चे जो ड्रॉप ले रहे हैं उनके लिए और जो नए बच्चे हैं जिनको इसको कैसे यूटिलाइज करते हैं क्योंकि कई बच्चे वन यह से प्रिप्रेशन कर रहे हैं कुछ ऐसे भी टू यह से आपको बस करना यह कि इस एट मंत में आपको अपनी पढ़ाई उन बच्चों से जो एक साल से पढ़ाई कर रहे हैं उससे 1.5 टाइम ज्यादा यानि देड़गुना और जो बच्चे दो साल से पढ़ा हैं उससे डवल यानि आपको डवल पढ़ा ही करने की कोशिश करना चाहिए और मैं आप सभी को बोलूँगा इस्पेशली फ्रेशर्स बच्चे काफी कंफ्यूज होते हैं कि सर बहुत कम टाइम बच्चा है कॉलेज के ए जाम उसी समय होते हैं ऐसे में क्या टाइम इनफ है क्या हम कर पाएंगे कि नहीं हम सोचे हैं कि नेक्स ड्रॉप लेके अच्छे से करें उन बच्चों को मैं स्पेशली मैसेज दूँगा कि अगर आपने सोची लिया है कि ड्रॉप लेके अगले साल अच्छे से करें तो फि बलूँगा कि अभी समय हैं आप अपना हंडेट परसेंट डालिए इन आठ महीनों में आप अपना हंडेट परसेंट डालिए में भी कि आपकी अच्छी रहेंका है नहीं तो आप जो सीखेंगे उससे ड्रॉप यह आपका सक्सेस्फुल यह डेफिनेटली होगा और जो यह डाप पास कोई और काम ही नहीं तो कॉलेज के साथ मैनेज करेगा आपको कॉलेज के साथ मैनेज नहीं करना है यानि आपको दो एंड से पढ़ाई करनी है और अगर आपको मैस्ट भी कवर करनी है और ल लेंड पर पढ़ा ही करो गया या निए आपको morning और evening दो classes attend करनी होगी और morning class जैसी complete हो morning की practice करिए उसी समय और evening class खतम हो तो evening में practice करिए और इस तरह से आप इस syllabus को timely cover कर पाएंगे अब वो student जिनको morning में college है कई बाद उनका question होता है कि sir हम यह दो class को manage कैसे करेंगे तो अगर आप मांन लीजिए मारनिंग में Live क्लास नहीं देख पाते तो यह जो Live क्लास होती है अगर आप नहीं देखी तो आप इसको Recorded Form में भी देख सकते हैं तो आप रात को देख लें कई बच्चे हैं आप हुआ ठ voi बंत है इसमेक proper systematic way में पढ़ाई करेंगे तो मैं शोर हूँ कि आप एक अच्छी रेंक अचीव कर सकते हैं तो इस बैच में पूरा syllabus complete होगा इस बैच में test series include होगी इन test papers के live analysis होंगे कोई बच्चा चाहे तो केवर test series भी join कर सकता है पर मैं एक suggestion दूँगा कि test series उन बच्चों के लिए बहुत useful होती है जो self-steady discipline के साथ पढ़ रहे हैं कर रहे हैं पर अगर आपकी पढ़ाई regular नहीं हो पा रहे हैं आप भटक रहे हैं या आपको topic में confusion आ रहा है तो मैं आपको सला दूँगा कि इस regular batch को join करिए जिसमें आप regular class attain करेंगे regular testing करेंगे proper एक study material होगा आपको कहीं confusion नहीं होगा और बहुत high possibility है कि अगर आपने जिस धंग से बाच चलेगा अगर आपने सारी चीज़ों को properly follow किया तो आप एक अच्छी rank भी कर सकते हो और इसमें निमसेट के साथ क्योंकि अब निमसेट की preparation मतलब all exams की preparation तो आपका CUT का भी syllabus complete होगा semi syllabus है और CUT की preparation भी होगी जिसके थुरू आपको DU या JNU या BHU college मिलेगा और other state exams जो होते हैं वो भी इसमें cover होंगे thank you and all the best